Welcome friends हमारे YouTube channel RK nursing academy में। फ्रेंड्स बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जो कि आने वाली सभी परीक्षाओं के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड्स बिल्कुल वीडियो को स्किप ना करें और पूरा वीडियो लास्ट तक देखें। फ्रेंड्स जितनी भी क्वेश्चन है सभी पूछे गए क्वेश्चन है प्रीवियस ईयर में। तो आइए हम शुरू करते हैं। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, गेस करें। पहले क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ें, उसके बाद आंसर दें। प्रेगनेंसी के लिए यूट्रस को तैयार करने में किस हार्मोन्स की महत्वपूर्ण भूमिका होती है? बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, तो गेस करें क्या होगा इसका राइट आंसर। प्रेगनेंसी के लिए यूट्रस को तैयार करने में किस हार्मोन्स की महत्वपूर्ण भूमिका होती है या फिर रोल होता है? तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन बी आपका राइट होगा, प्रोजेस्ट्रॉन। प्रेगनेंसी के लिए यूट्रस को तैयार करने में प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन्स की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। अब यहाँ पे आप एक्सप्लेन देख लें। मासिक धर्म के दूसरे हाफ अर्थात आफ्टर ओव्यूलेशन के दौरान प्रोजेस्ट्रॉन मुख्य रूप से कार्पस ल्यूटियम की सेल्स के द्वारा स्रावित होता है। जो कार्पस ल्यूटियम है, ठीक है, जो मुख्य रूप से प्रोजेस्ट्रॉन मुख्य रूप से कार्पस ल्यूटियम की सेल्स के द्वारा स्रावित होता है। अगला पॉइंट है कि इस समय प्रोजेस्ट्रॉन एस्ट्रोजन के साथ मिलकर, इस समय जो प्रोजेस्ट्रॉन है वो एस्ट्रोजन के साथ मिलकर गर्भाशय, ठीक है, मिलकर यूट्रस अर्थात गर्भाशय की एंडोमेट्रियम को फर्टिलाइज्ड ओवम को ब्लास्टोसिस्ट की स्टेज में इम्प्लांट करने अर्थात प्रेगनेंसी के लिए तैयार करने के साथ ही मेमरी ग्लैंड को मिल्क सिक्रेशन के लिए भी तैयार करता है। इस समय प्रोजेस्ट्रॉन एस्ट्रोजन के साथ मिलकर गर्भाशय के एंडोमेट्रियम को निषेचित जो डिम्ब होता है, जो डिम्ब को ब्लास्टोसिस्ट के चरण में प्रत्यारोपित या प्रत्यारोपण करना यानी कि गर्भावस्था के लिए तैयार करना, ठीक है, तैयार करने के साथ ही स्तन ग्रंथियों को दुग्ध स्रावण के लिए भी तैयार करना होता है, ठीक है, मिल्क सिक्रेशन के लिए भी तैयार करना होता है, जो आपके मेमरी ग्लैंड को मिल्क सिक्रेशन के लिए भी तैयार करना होता है। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर दो है आपकी स्क्रीन पर, पढ़ें क्वेश्चन को, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, अच्छे से पढ़ें क्वेश्चन को। Estrogen is secreted by, guess करें, एस्ट्रोजन स्रावित होता है, बताएं एस्ट्रोजन जो है वो कहाँ से स्रावित होता है, कौन सी जो ग्लैंड्स होती हैं जिससे आपका एस्ट्रोजन स्रावित होता है। तो देखिए ये कार्पस ल्यूटियम, ठीक है, ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट होगा, कार, सॉरी ग्रेफियन कूप, ठीक है, ग्रेफियन फॉलिकल जो होता है, ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट है, ग्रेफियन फॉलिकल, ठीक है, ग्रेफियन फॉलिकल ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट होगा। जो आपका एस्ट्रोजन स्रावित होता है वो ग्रेफियन, ग्रेफियन फॉलिकल से स्रावित होता है, ठीक, ग्रेफियन जो कूप होती है उनसे स्रावित होता है, ठीक है।
ये ऑप्शन, ये कार्पस ल्यूटियम नहीं होगा, ठीक है। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट है, ग्रेफियन फॉलिकल। अब यहाँ पे आप एक्सप्लेन देख लें कि estrogen is secreted by Graafian follicle in the ovary. Estrogen is secreted by Graafian follicle in the ovary. Option आपका जो है वो बी राइट होगा, ग्रेफियन जो आपका ग्रेफियन कूप कहा जा सकता है या फिर ग्रेफियन फॉलिकल। एस्ट्रोजन अंडाशय में ग्रेफ, ग्रेफियन फॉलिकल द्वारा स्रावित होता है। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन है आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन को पढ़ें अच्छे से, उसके बाद आंसर दें। क्या होगा इसका राइट आंसर? क्वेश्चन नंबर तीन सिंपल क्वेश्चन है, बताएं ओवरी से निकलने वाला फीमेल हार्मोन्स कौन सा है? ओवरी से निकलने वाला फीमेल हार्मोन्स कौन सा है आपको बताना है। सिंपल क्वेश्चन है। अंडाशय से प्राप्त होने वाला महिला हार्मोन्स कौन सा है? अंडाशय से प्राप्त होने वाला महिला हार्मोन्स कौन सा है? देखिए सभी को प्राप्त, सभी को पता होना चाहिए। जस्ट अभी आपने पढ़ा है कि अंडाशय से जो महिला के ओवरी से स्रावित होने वाले जो हार्मोन्स है वो एस्ट्रोजन है। जस्ट अभी आपने पढ़ा है, ठीक है। महिला के जो अंडाशय से स्रावित होता है वो आपका एस्ट्रोजन हार्मोन्स होता है, ठीक है। तो ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट होगा, एस्ट्रोजन। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फोर है आपकी स्क्रीन पर। पढ़ें क्वेश्चन नंबर चार अच्छे से। क्वेश्चन नंबर चार को पहले पढ़ें अच्छे से, उसके बाद आंसर दें। कहा जा रहा है कि ovulation in a female with a thirty six days cycle occurs between. कहा जा रहा है कि छत्तीसवें या छत्तीस दिनों के चक्र वाली महिला में ओवल्यूशन जो होता है वो किसके बीच में होता है, बताना है आपको। क्या होगा इसका राइट आंसर? छत्तीस दिनों के चक्र वाली एक महिला है, उसमें ओवल्यूशन किसके बीच में होगा, ठीक है, या फिर होता है। Ovulation is a female with a thirty six days cycle occurs between. तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन सी आपका राइट होगा, ठीक है, ट्वेंटी से ट्वेंटी फोर डेज, ठीक है, बीस से चौबीस दिन के बीच में, बीस से चौबीस दिन के बीच में ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट होगा। अब यहाँ पे हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव है आपके स्क्रीन पर। अच्छे से पढ़ लें पहले क्वेश्चन को, इसके बाद आंसर दें, ठीक है, जल्दबाजी नहीं करनी है आपको, पहले क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ें। कहा जा रहा है कि कौन सी फेज में प्रोजेस्ट्रॉन, कौन सी फेज में प्रोजेस्ट्रॉन और एस्ट्रोजन पैदा करने के लिए ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन से स्टिमुलेट होकर, कौन सी फेज, कौन सी फेज में प्रोजेस्ट्रॉन और एस्ट्रोजन पैदा करने के लिए ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन से स्टिमुलेट होकर ओवेरियन फॉलिकल की लाइनिंग सेल्स, ओवेरियल जो ओवेरियन फॉलिकल हैं इनकी लाइनिंग सेल्स कार्पस ल्यूटियम में डेवलप हो जाती है। बताना है आपको क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। पहले क्वेश्चन को पढ़ लें, समझ लें, उसके बाद ही आंसर दें। कह रहे कौन सी फेज में जो प्रोजेस्ट्रॉन और एस्ट्रोजन पैदा करने के लिए ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन से स्टिमुलेट होकर ओवेरियन फॉलिकल की जो लाइनिंग सेल्स होती है वो कार्पस ल्यूटियम में डेवलप हो जाती है, तो ऐसा कौन से फेज में होता है?
बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर, कौन सी फेज में ऐसा होता है? तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन सी आपका राइट होगा, सेकेंडरी फेज, ठीक है, सेकेंडरी फेज, सॉरी यहाँ पे सेक्रेटरी फेज होता है, सेकेंडरी सेक्रेटरी फेज, ठीक है, सेक्रेटरी फेज मतलब स्रावी फेज, सिक्रेशन चरण जो होता है आपका स्रावी फेज, सेक्रेटरी, ठीक है, यहाँ पे सेकेंडरी नहीं है, यहाँ पे गलती से सेकेंडरी मैंने पढ़ दिया था इसे, ठीक है, वो सेक्रेटरी फेज है, ठीक है, स्रावी चरण, ऑप्शन सी राइट होगा। अब यहाँ पे आप एक्सप्लेन देख लें, Secretory phase ovulation to beginning of next cycle, जो आपका स्रावी चरण है इसके अगले चक्र की शुरुआत तक ओव्यूलेशन, ठीक है, अगले चक्र की शुरुआत तक ओव्यूलेशन के दौरान, ओव्यूलेशन के बाद ओवरियन फॉलिकल एलएच के प्रभाव से अर्थात ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन्स के प्रभाव से कार्पस ल्यूटियम में ट्रांसफार ट्रांसफर हो ट्रांसफॉर्म हो जाता है, ठीक है, ट्रांसफ़र हो जाते हैं, ट्रांसफॉर्म हो जाते हैं। कार्पस ल्यूटियम लगातार एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन को बनाते रहते हैं। जो कार्पस ल्यूटियम है वो लगातार एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन को बनाते रहते हैं। एक बार फिर से इसे देख लें कि जो सेक्रेटरी फेज होता है, ठीक है, स्रावी चरण जो होता है अर्थात ovulation to beginning of next cycle, कि इसके दौरान जो ओव्यूलेशन के बाद या फिर ओवेरियन जो फॉलिकल अर्थात स्टिमुलेटिंग हार्मोन्स से कार्पस ल्यूटियम में ट्रांसफॉर्म हो जाते हैं और कार्पस ल्यूटियम जो होती है वो लगातार एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन को बनाते रहते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे छः नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, पढ़ें क्वेश्चन को अच्छे से, पहले छः नंबर क्वेश्चन को, उसके बाद आंसर दें। यदि माँ और बच्चे को स्तन पोषित नहीं करती है कौन? नर्स, ठीक है। कहा जा रहा है कि यदि औरत अपने बच्चे को स्तन पोषित नहीं करती है, ठीक है, अर्थात नर्स नहीं करती है, तो मेंस्ट्रुअल फ्लो संभवतः कितने समय में पुनः शुरू हो जाता है? बताएं यहाँ पे क्या होगा इसका राइट आंसर। यदि कोई भी स्त्री है, कहा जा रहा है कि यदि महिलाएं अपने बच्चे को स्तन पोषित अर्थात जो नर्स है नहीं कराती हैं तो जो मासिक धर्म है वो मासिक धर्म प्रवाह है वो संभावित है कि कितने समय में पुनः प्रारंभ हो जाएगा, ये बताना है आपको। वो तो है जो स्तनपान नहीं कराती हैं उनकी बात की जा रही है यहाँ पे, ठीक है। ऐसी माएँ जो स्तनपान नहीं कराती हैं तो कहा जा रहा है कि उनमें मासिक धर्म जो है प्रवाह है वो संभावित कितने समय में पुनः प्रारंभ हो जाता है, ठीक है, दोबारा प्रारंभ हो जाता है। तो यहाँ पे ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। तो देखिए ऐसा ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट होगा, six to eight weeks after delivery, ठीक है। कहा जा रहा है कि आफ्टर डिलीवरी, डिलीवरी के छः से आठ सप्ताह के बाद, डिलीवरी के आठ से छः सप्ताह के बाद यदि वो स्तनपान नहीं करा रही हैं तो ये जो आपका मेंस्ट्रुअल साइकिल है ये जल्दी होने लगती है, ठीक है। अब यहाँ पे हम एक्सप्लेन देखते हैं।
कि यदि मदर अपने बच्चे को स्तनपान नहीं करवाती है, यदि एक माँ है जो अपने बच्चे को स्तनपान नहीं करवाती है तो उसमें जो महामारी महा माहवारी स्तनपान कराने वाली मदर्स की तुलना में जल्दी आती है, ठीक है। यदि माँ अपने बच्चे को स्तनपान नहीं करवाती है तो इसमें माहवारी स्तनपान कराने वाली माँ की तुलना में जल्दी आ जाती है। तो चलिए हम यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सात है आपकी स्क्रीन पर, पढ़ें क्वेश्चन को अच्छे से, सिंपल क्वेश्चन है, आंसर दें। मानव में 28 दिन के ओवेरियन साइकिल में कौन से दिन ओव्यूलेशन होता है? आपको बताना है, सिंपल क्वेश्चन है ये। मानव में 28 दिन के डिंब ग्रंथि चक्र में ओव्यूलेशन किस दिन पूरा होता है? बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें, सिंपल क्वेश्चन है, जल्दी से आंसर दें। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन ए आपका राइट होगा, ठीक है, फोर्टीन डेज, चौदहवें दिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर आठ है आपकी स्क्रीन पर, पढ़ें क्वेश्चन को अच्छे से, उसके बाद आंसर दें, क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं। सिंपल क्वेश्चन है। ओव्यूलेशन होने के बाद ओवम कितने समय तक जीवित अर्थात वायबल रहता है? बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। ओव्यूलेशन के बाद जो ओवम है आपका वो कितने समय तक जीवित अर्थात वायबल रहता है, आपको बताना है क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन बी आपका राइट होगा, ट्वेल्व से ट्वेंटी फोर आवर्स, ठीक है, ट्वेल्व से ट्वेंटी फोर आवर अर्थात बारह से चौबीस घंटे जीवित रहता है। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट होगा, बारह से चौबीस घंटे। अब यहाँ पे आप एक्सप्लेन देख लें कि ओव्यूलेशन के बाद ओवम बारह से चौदह घंटे, यहाँ पे चौदह लिख गया, ठीक है, देखिए यहाँ पे गलती से जो चौदह टाइप हो गया, यहाँ पे चौबीस होगा, ठीक है, कितना होगा चौबीस, यहाँ पे बारह से ट्वेल्व टू ट्वेंटी फोर आवर्स, ठीक है, तो मतलब यहाँ पे बारह से चौबीस घंटे ओव्यूलेशन के बाद, ओव्यूलेशन के बाद ओवम बारह से चौबीस घंटे और फीमेल जेनिट जेनिटल ट्रैक्ट में, फीमेल जेनिटल ट्रैक्ट में जो स्पर्म होता है वो अड़तालीस से बहत्तर घंटे तक जीवित रह सकता है। फीमेल जेनिटल ट्रैक्ट में जो स्पर्म है वो अड़तालीस से बहत्तर घंटे तक जीवित रहता है। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर नाइन है आपकी स्क्रीन पर, क्वेश्चन को पढ़ें अच्छे से, उसके बाद आंसर दें। देखिए सिंपल क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर नाइन कहा जा रहा है कि फीमेल बॉडी में कौन से पार्ट में जाइगोट का विकास होता है। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, आपको बताना है। स्त्री के किस भाग में युग्मनज का विकास होता है? स्त्री के जो बॉडी है, शरीर है, उसके किस भाग में युग्मनज अर्थात जाइगोट का विकास होता है, डेवलप होता है? तो आपको बताना है क्या होगा इसका राइट आंसर। सिंपल क्वेश्चन है, बहुत बार पढ़ा होगा आपने ये क्वेश्चन, तो गेस करें क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं। तो देखिए फैलोपियन ट्यूब, ठीक है, ऑप्शन बी आपका राइट होगा, फैलोपियन ट्यूब, ठीक है।
जो फीमेल बॉडी के कह रहे कौन से पार्ट में जाइगोट का विकास होता है, ठीक है, फर्टिलाइज्ड कहाँ पे होता है, ठीक है, यहाँ पे निषेचन होता है ना फैलोपियन ट्यूब पे, तो ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट है। अब यहाँ पे आप एक्सप्लेन देख लें कि दो गेमेट्स, दो गेमेट्स अर्थात स्पर्म व ओवा, ठीक है, दो गेमेट्स अर्थात स्पर्म व ओवा के योग अर्थात यूनियन से मिलकर, ठीक है, इनके संयुग्मन से बनने वाली सेल्स अर्थात जाइगोट कहलाती है। क्या कहलाती है? जाइगोट कहलाती है, फर्टिलाइज्ड ओवम कहलाती है, जिसका समय दो हफ्ते तक होता है। इसका समय कितना होता है? दो हफ्ता तक होता है। अगला पॉइंट है कि जाइगोट अर्थात जिसे जाइगोट आप कह रहे हैं उसे फर्टिलाइज्ड ओवम भी कहा जाता है, ठीक है। जाइगोट अर्थात फर्टिलाइज्ड ओवम का प्रारंभिक विकास, ठीक है, जो शुरुआती विकास होता है वो फैलोपियन ट्यूब में तीन से सात दिन के बाद, ठीक है, तीन से सात दिन और बाद का विकास यूट्राइन कैविटी में होता है, ठीक है। तीन से सात दिन तो फैलोपियन ट्यूब में इसका विकास, उसके बाद क्या होता है, यूट्राइन कैविटी में अर्थात यूट्रस में होता है। इसे अच्छे से पढ़ लें, चाहे आप स्क्रीनशॉट ले लें या फिर आप बार बार रिवाइज करें, ठीक है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। जाइगोट जो फर्टिलाइज्ड ओवम का प्रारंभिक विकास है वो फैलोपियन ट्यूब में तीन से सात दिन तक होता है। उसके बाद क्या होता है, जो उसके बाद का जो विकास होता है, डेवलप होता है, यो वो यूट्राइन कैविटी में अर्थात यूट्रस में होता है। तो चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर दस है आपकी स्क्रीन पर, पढ़ें क्वेश्चन को अच्छे से, उसके बाद आंसर दें। क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं। क्वेश्चन नंबर दस है, क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ लें, उसके बाद ही आंसर दें, जल्दबाजी नहीं करनी आपको। देखिए fertilized ovum is implanted into uterus after, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। निषेचित डिंब को गर्भाशय में प्रत्यारोपित किया जाता है, तो बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। सिंपल क्वेश्चन है, बहुत बार आपने पढ़ा होगा ये क्वेश्चन। तो आपको बताना है कि निषेचित डिंब को गर्भाशय में प्रत्यारोपित हो जाने मतलब होने में कितना समय लगता है, कितने दिन में प्रत्यारोपित हो जाता है। अभी जस्ट आपने पढ़ा है, ठीक है, जस्ट अभी आपने पढ़ा है कि कितने दिन में प्रत्यारोपित होता है, तो अभी आपने पढ़ा कि three to seven days, three to seven days, but यहाँ पे कितना दिया गया है, सेवन, ठीक है। तो ऑप्शन यहाँ पे आपका ए राइट होगा, सेवन डेज, ठीक है। क्या होता है, फर्टिलाइज्ड ओवम जो होता है वो इम्प्लांट हो जाता है यूट्रस में, कितने दिन बाद इम्प्लांट हो जाता है, तो सात दिन बाद क्या होता है, इम्प्लांट हो जाता है। अब यहाँ पे हम एक्सप्लेन देख लेते हैं कि लगभग तीन से सात दिन के बाद फर्टिलाइज जो ओवम होता है वो यूट्रस में इम्प्लांट हो जाता है, ठीक है। तीन से सात दिन बाद फर्टिलाइज्ड ओवम यूट्रस में इम्प्लांट हो जाता है, मतलब तीन से सात दिन तक ये फेलोपियन ट्यूब में रहता है। उसके बाद क्या होता है कि ये इम्प्लांट हो जाता है, कहाँ पर, यूट्रस, इम्प्लांट होने के यूट्रस में हो जाता है, ठीक है, यूट्रस में इम्प्लांट हो जाता है, ठीक है। बाकी का जो विकास होता है वो यूट्रस में होता है, ठीक है, जो यूट्रस होता है उसमें होता है। पहले जो शुरुआती जो विकास होता है वो तीन से सात दिनों तक आपका फेलोपियन ट्यूब में होता है और उसके बाद का जो विकास होता है वो यूट्रस में होता है। लेकिन कभी कभार ऐसा होता है कि तीन से सात दिन बाद भी जो इसका विकास है वो फैलोपियन ट्यूब में ही होने लगता है, ठीक है। जो समय होता है वो तीन से सात दिन बाद यूट्रस में इसका विकास होने लगता है, वो यूट्रस में इम्प्लांट हो जाता है, लेकिन बट कभी कभी यूट्रस में इम्प्लांट नहीं होता, वो होता है वो फैलोपियन ट्यूब में ही इम्प्लांट हो जाता है, ट्यूब में कहीं भी इम्प्लांट हो जाता है। देखिए इस तरह जो इस तरह की जो प्रेगनेंसी होती है उन्हें एक्टोपिक प्रेगनेंसी कहा जाता है। तो देखिए जो इस प्रकार की प्रेगनेंसी होती है मैंने अभी बताया कि उसे एक्टोपिक प्रेगनेंसी कहा जाता है, ठीक है। मतलब गर्भाशय में जो इम्प्लांट जो यूट्रस है, ठीक है, वो गर्भाशय में इम्प्लांट ना होकर किसी अन्य स्थान पर उसका विकास होने लगता है तो उसे एक्टोपिक प्रेगनेंसी कहा जाता है। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं और एक्टोपिक प्रेगनेंसी के बारे में फिर किसी दिन बात करते हैं, ठीक है। और यहाँ पे हम देख लेते हैं इलेवन नंबर क्वेश्चन। देखिए बताएं क्या होगा, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। Bartholin's glands is present in, बताएं जो बार्थोलिन्स ग्लैंड है वो कहाँ प्रेजेंट होती हैं, गेस करें, सिंपल क्वेश्चन है। Bartholin glands is present in, eleven number question है आपकी स्क्रीन पर, पढ़ें क्वेश्चन को अच्छे से। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन ए आपका राइट होगा वजाइना, ठीक है। Bartholin glands is present in, तो ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट होगा वजाइना, ठीक है। अब यहाँ पे हम अगला क्वेश्चन देखते हैं, ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। क्वेश्चन को पहले अच्छे से पढ़ लें उसके बाद आंसर दें, ठीक है। क्वेश्चन थोड़ा लंबा है बट बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, पहले से अच्छे से पढ़े उसके बाद आप आंसर दें। नर्स एक present lady sorry sorry pregnant lady, nurse एक प्रेग्नेंट लेडी के ब्लैडर को कैथराइज करने जा रही है। नर्स एक प्रेग्नेंट लेडी के ब्लैडर को, ठीक है, जो मूत्राशय है उसको कैथराइज करने जा रही है, ठीक। उसे अवेयर होना चाहिए, उसे अवेयर होना चाहिए कि एक के अलावा बाकी सभी फीमेल यूरेथ्रा के बारे में सही फैक्ट हैं। उसे अवेयर होना चाहिए अर्थात जागरूक होना चाहिए कि एक के अलावा बाकी सभी जो फीमेल यूरेथ्रा के बारे में सही फैक्ट हैं, ठीक है। अब इन चारों फैक्टरों में एक को छोड़कर बाकी सभी फैक्ट राइट हैं। अब आपको बताना है कि इसमें गलत कौन सा है, गेस करें क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं, ठीक है। एक को छोड़कर कहा जा रहा है यहाँ पे, तो जल्दी से पढ़ें ऑप्शन क्या होगा इसका राइट आंसर गेस करें, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन आपका बी राइट होगा, it's posterior to vaginal orifice. इसका हिंदी में मतलब होता है कि यह योनि छिद्र के पीछे होता है, ठीक है। तो यही आपका गलत है, इसको छोड़कर कहा जा रहा है कि मतलब एक गर्भवती महिला के मूत्राशय को कैथराइज करने जा रही एक नर्स, जो उसे जागरूक होना चाहिए कि इस, इसके अलावा सभी महिला महिला मूत्र मार्ग के बारे में सभी जितने भी तथ्य दिए हैं वो सभी सही हैं, एक ही गलत है। अब वो गलत कौन सा है, तो ऑप्शन बी यहाँ पे आपका गलत है। It is it is जो होता है पोस्टेरियर टू वजाइनल ओरिफाइस, ठीक है। कहने का मतलब है कि जो या योनि छिद्र के पीछे होता है। बाकी देखिए ये सही है आपका ऑप्शन ए आपका राइट है। It is about one point five inches is length in length. कहा जा रहा है कि इसकी लंबाई लगभग जो आपका यूरेथ्रा की बात की गई है ना यहाँ पे, ठीक है, तो इसकी लंबाई महिला यूरेथ्रा की बात की जा रही है यहाँ पे, ठीक है, तो वन पॉइंट फाइव इंच है। महिला के यूरेथ्रा की जो लंबाई है वन पॉइंट फाइव इंच है, ठीक है। अगर सेंटीमीटर पे बात की जाएगी तो फोर सेंटीमीटर होगा, ठीक है, चार सेंटीमीटर होता है, ठीक है। अगर सेंटीमीटर पे बात की जाए महिला यूरेथ्रा की तो चार सेंटीमीटर, अगर इंचेज की बात हो रही है यहाँ पे तो ठीक है, यहाँ पे वन पॉइंट फाइव इंच होगा। देखिए दोनों चीज़ें हमेशा बात मतलब दिमाग में बैठा लें कि कभी कभी ऐसा नहीं होता कि इंच में ही पूछा जाए, कभी कभी सेंटीमीटर भी पूछ लिया जाता है। तो चार इंच होता है, चार सेंटीमीटर होता है, अगर इंच में पूछा जाए तो डेढ़ इंच, ठीक है, वन पॉइंट फाइव इंच। अब यहाँ पे देखिए अगला जो सी नंबर है ये भी आपका सही है, इट जो परसियस है, ठीक है, it pierces it pierces through urogenital diaphragm. कहा जा रहा है कि यह यूरोजननांग डायफ्राम के माध्यम से छेद करता है। अब यहाँ पे ऑप्शन जो आपका डी है ये भी आपका राइट है, it is straight, it is straight and offer minor resistance for catheterization, यह सीधा है और कैथराइजेशन के लिए मामूली प्रतिरोध प्रदान करता है। तो चलिए हम यहाँ पे एक्सप्लेन देख लेते हैं, ठीक है। कहा जा रहा है कि फीमेल यूरेथ्रा एक चार सेंटीमीटर, फीमेल यूरेथ्रा एक चार सेंटीमीटर लॉन्ग शॉर्ट ट्यूब होती है। चार सेंटीमीटर कहें या फिर वन पॉइंट फाइव इंचेज कहें, ठीक है। फीमेल यूरेथ्रा जो है वो डेढ़ इंच जो लॉन्ग शॉर्ट ट्यूब होती है जो यूरिनरी ब्लैडर से शुरू होकर यूरोजेनिटल डायफ्राम से गुजरते हुए वेजाइनल ओरिफाइस के एंटीरियर में खुलती है, ठीक है। इसे अच्छे से पढ़ लें कि फीमेल यूरेथ्रा चार सेंटीमीटर लॉन्ग शॉर्ट ट्यूब होती है जो यूरिनरी ब्लैडर से शुरू होकर यूरोजेनिटल डायफ्राम से गुजरते हुए वेजाइनल ओरिफाइस के इंटीरियर में खुलती है। अब यूरोजेनिटल डायफ्राम एक ट्रायंगुलर लिगामेंट होता है। यूरोजेनिटल डायफ्राम जो आपका यूरो यूरोजेनिटल डायफ्राम एक ट्रायंगुलर ट्रायंगुलर ठीक है, ट्राई एंगुलर लिगामेंट होता है जिसमें से होकर यूरेथ्रा गुजरता है, जिसमें से होकर क्या होता है, यूरेथ्रा गुजरता है। External urethral sphincter urogenital diaphragm में स्थित होता है। अब यहाँ पे हम देख लेते हैं हिंदी में से और भी अच्छे से समझ लेते हैं कि जो मूत्र मूत्र जननांग, ठीक है, होता है, डायफ्राम एक त्रिकोणीय स्नायु बंधन होता है। देखिए हिंदी में आप इसे नहीं समझ पाएंगे, हिंदी इसकी बहुत ही इलॉजिकल होती है, ठीक है, ऊट पटांग होती है, हिंदी में आपको ये समझ में नहीं आएगा। इसी वजह से हम इसको कंबाइंड में रखते हैं कि आपको समझ में आ जाए। जहाँ पर थोड़ी बहुत हिंदी रखना ज़रूरी भी होता है क्योंकि हिंदी मीडियम वाले लोग हैं, नहीं समझ पाते, तो इसलिए थोड़ी बहुत हिंदी भी ज़रूरी होती है, ठीक है। अगर आप शुद्ध से हिंदी में समझाएं तो आपको बिल्कुल ही समझ में नहीं आएगा, ठीक है। इसलिए इसे हिंदी में रहने तो ज़्यादा हिंदी समझने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप ज़्यादा हिंदी में समझेंगे तो कुछ भी नहीं आएगा और सब उड़ जाएगा दिमाग के ऊपर से। चलिए पढ़ें हम यहाँ पे थर्टी नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर।
Scrub typhus is caused by, बताएं यहाँ पे क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है। Scrub typhus is caused by, guess करें क्या होगा इसका राइट आंसर, बताएं। ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है। तो देखिए यहाँ पे क्या कह रहा है क्वेश्चन, स्क्रब टाइफस किसके कारण होता है, स्क्रब टाइफस किसके कारण होता है, तो बताएं यहाँ पे क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन ए आपका राइट होगा, ओरेंटिया, ठीक है, ओरेंटिया यहाँ पे है ये तो सुत, सुत यहाँ पे टी को साइलेंट कर दिया गया, ठीक है, सुत, सुत सुगा मुसी, यहाँ पे सुत सुगा मुसी होगा, ठीक है, टी साइलेंट होगा यहाँ पे, ओरेंटिया सुत सुगा मुसी, ठीक है, यहाँ पे ऑप्शन ए आपका राइट है। देखिए ये एक प्रकार की बीमारी है, ठीक है, डिसीज है, ये किसी का नाम नहीं है। ये जो ओरेंटिया सुत सुगा मुसी है ये एक प्रकार की डिसीज होती है, किसी का नाम नहीं लिखा है, ये सोचे कि चाइनीज नाम लिखा है, ठीक है, ये एक डिसीज होती है। अब यहाँ पे हम एक्सप्लेन देख लेते हैं इसे, ये रहे एक्सप्लेन कि scrub typhus is an acute febrile illness, ठीक है, acute febrile illness caused by Orientia tsutsugamushi, ठीक है, जो आपके फेब्राइल, एक्यूट फेब्राइल इलनेस, यहाँ पे मैंने बताया था कि ये भी बीमारी है, ठीक है। स्क्रब टाइफस एक तीव्र ज्वर संबंधी बीमारी होती है। कैसी बीमारी होती है? ज्वर संबंधी, ठीक है, बुखार से रिलेटेड बीमारी होती है। ये आपका ओरेंटिया सुत्सुगामुशी जो है ये एक बुखार से संबंधित बीमारी होती है। Scrub typhus is an acute febrile illness caused by Orientia tsutsugamushi, ठीक है, इसे अच्छे से पढ़ लें क्योंकि नाम लेने में बड़ा अजीब लगता है, ठीक है, जल्दी आप एक बार में इसका नाम नहीं ले पाएंगे क्योंकि टी यहाँ पे टी देखिए साइलेंट है, ठीक है, टी का इसमें कोई भी रोल नहीं है। अब यहाँ पे अगला पॉइंट देख लें कि इट इज़ ट्रांसमिटेड, क्या कह रहे हैं, it is transmitted to humans by by the bites of infected by infected mites and chiggers, या संक्रमित घुन जो होते हैं, घुन माइट्स, जिसे माइट्स कहा जाता है, ठीक है, घुन एम आई टी, ठीक है, ये माइट्स होते हैं, ठीक है, घुन होते हैं, घुन, ठीक है, चिगर्स, अच्छे से इसे पढ़ें, ठीक है, यह संक्रमित घुनों और चिगर्स के काटने से मनुष्यों में फैल जाता है। ये क्या होता है कि घुन जो होते हैं उनके काटने से, संक्रमित घुन होते हैं उनके काटने और चिगर्स के काटने से क्या होता है, मनुष्यों में फैल जाते हैं। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे, और क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है आपकी स्क्रीन पर, पढ़ें क्वेश्चन को अच्छे से, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, वेरी इजी क्वेश्चन है, पढ़ें क्वेश्चन को अच्छे से। Average incubation period of rubella, बहुत ही सिंपल है, बताएं जल्दी से क्या होगा इसका राइट आंसर। रुबेला का पूछा जा रहा है यहाँ पे, जो रुबेला की औसत ऊष्मायन अवधि क्या होती है बताएं यहाँ पे इंक्यूबेशन पीरियड क्या होता है रुबेला का। तो देखिए रुबेला का जो इंक्यूबेशन पीरियड होता है वो 18 डेज होता है, ठीक है, 18 दिन होता है। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट होगा, 18 दिन होगा। रुबेला का जो इंक्यूबेशन पीरियड है वो 18 दिन होगा। अब यहाँ पे हम एक्सप्लेन देखते हैं तो इंक्यूबेशन पीरियड ऑफ रुबेला, इसे देखिए इसे जर्मन मीजल्स के नाम से भी जाना जाता है। जो रुबेला है इसे जर्मन मीजल्स के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है, जर्मन खसरा। और इसकी जो ऊष्मायन अवधि होती है वो 2 से 3 वीक्स होती है। अगर एवरेज की बात करें तो 18 दिन, 18 डेज होती है, ठीक है। रुबेला अर्थात जर्मन खसरा की जो ऊष्मायन अवधि है वो दो, दो से 3 सप्ताह होती है। औसत बात की जाए तो 18 दिन होती है, ठीक है, यहाँ पे एवरेज पे 18 दिन होती है। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 15 नंबर क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, पढ़ें क्वेश्चन को अच्छे से। क्वेश्चन नंबर 15 है आपकी स्क्रीन पर। Sexually transmitted disease is caused by, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, बहुत बार आप पढ़े होंगे इस क्वेश्चन को, तो बताएं यहाँ पे क्या होगा इसका right answer. Sexually transmitted disease is caused by यौन संचारित रोग जिसके कारण, किसके कारण होते हैं, बताना है आपको किसके कारण होते हैं। तो देखिए आपने सुना होगा निसेरिया गोनोरिया, बहुत बार आपने पढ़ा होगा निसेरिया गोनोरिया, ठीक है, बहुत बार पढ़ा है आपने निसेरिया गोनोरिया, ठीक है, इसी के कारण होता है। जो आपका सेक्सुअल ट्रांसमिटेड जो डिसीज वगैरह होती है वो निसेरिया गोनोरिया कारण होती है। अब यहाँ पे आप समझ लें एक्सप्लेन में, ठीक है। Gonorrhoea is a sexually transmitted infection caused by gram negative Neisseria gonorrhoeae. कहा जा रहा है कि गोनोरिया एक यौन संचारित संक्रमण है जो ग्राम निगेटिव निसेरिया गोनोरिया के कारण होता है। इतना तो समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पे समझ लें कि it causes inflammation of the urethra, prostate, cervix, fallopian tubes, rectum and और फेरिंग्स। कहा जा रहा है कि यह मूत्र मार्ग, प्रोस्टेट ग्लैंड्स, गर्भाशय ग्रीवा, फैलोपियन ट्यूब, मलाशय होता है जो आपका रेक्टम, और या फिर ग्रसनी की सूजन का कारण बन जाता है, ठीक है। ये क्या होता है, ग्रसनी के आपके जो फेरिंग्स होता है उसके सूजन का भी कारण बनता है। अगला पॉइंट है यहाँ पे vaginal birth may cause neonatal conjunctivitis. कहा जा रहा है कि योनि से जो आपका वजाइना है, वजाइना से जन्म के कारण, वजाइना से जन्म के कारण नवजात को नेत्र श्लेष्मा शोथ हो सकता है, ठीक है। इससे जो आपका कंजक्टिवाइटिस है इसे नेत्र श्लेष्मा शोथ कहा जाता है, ठीक है, कंजक्टिवाइटिस, नियोनाटल कंजक्टिवाइटिस हो जाता है। वजाइनल बर्थ में काज, ठीक है, अगर योनि से बर्थ के कारण क्या होता है, नियोनाटल कंजक्टिवाइटिस हो जाता है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 16 है आपकी स्क्रीन पर, क्वेश्चन को पढ़ें। देखिए लास्ट क्वेश्चन है हमारा, ये जो सोलह नंबर क्वेश्चन है हमारा लास्ट क्वेश्चन है और सिंपल क्वेश्चन है। बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। इंक्यूबेशन पीरियड ऑफ लेप्रोसी, Incubation period of leprosy, कुष्ठ रोग की ऊष्मायन अवधि क्या होती है? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, बताएं कुष्ठ रोग जो होता है उसकी ऊष्मायन अर्थात अवधि क्या होती है, इंक्यूबेशन पीरियड क्या होता है? तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन सी आपका राइट होगा, दो से पाँच साल, टू से फाइव ईयर्स, यानी कि दो से पाँच साल तक होता है इंक्यूबेशन पीरियड लेप्रोसी का, ठीक है, दो से पाँच साल तक होता है। अब आप इसे एक्सप्लेन देख लें इसका कि leprosy has a long incubation period, leprosy has a long incubation period between three to five years, average की बात की गई यहाँ पे, ठीक है, एवरेज लगभग में कहा गया है कि तीन से पाँच साल, or more for lepromatous case. कहा जा रहा है कि कुष्ठ रोग के मामले में कुष्ठ रोग की जो ऊष्मायन अवधि वो तीन से पाँच साल होती है औसत में, या फिर उससे अधिक के बीच भी होती है, उससे अधिक भी हो सकती है, तीन से पाँच साल के भी, पाँच साल से भी अधिक हो सकती है। तो फ्रेंड्स ये हमारा लास्ट क्वेश्चन था, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। तो चलिए फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.